हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम लटजीरा के गुणों के बारे में डिस्कस करेंगे। लटजीरा से कौन-कौन से रोग जो हैं आसानी से ठीक हो जाते हैं। तो वीडियो को अगर आप लोग पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। यह पौधा देख रहे हैं, यह पौधा अपामार्ग का है। अपामार्ग का पौधा भारत के सभी सूखे क्षेत्रों में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। गांव में यह अधिक मिलता है या सड़कों के किनारे खुली पड़ती ज़मीनों में आसानी से उग जाता है। दोस्तों, इसे अपामार्ग, लटजीरा, चिड़चिड़ा कहा जाता है। इसका एक नाम अलकुमा भी है। दोस्तों, आपके यहाँ पर पौधा किस नाम से जाना जाता है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर चिड़चिड़ा पौधा ये आप लोगों को कहीं पर मिल जाता है तो इसे उखाड़ कर ज़रूर रख लीजिएगा। इसकी पत्ती, तना, जड़ सब कुछ फ़ायदेमंद होती है। आयुर्वेद के मतानुसार बहुत ही तीखा होता है, कड़वा होता है, इसकी प्रकृति गर्म होती है, इसलिए इसे आयुर्वेद में बहुत सारे फ़ायदे बताए गए हैं। दोस्तों, अगर सांप-बिच्छू ने काट लिया हो तो वहाँ पर इसका पेस्ट लगा दिया जाए पत्तों का, तो सांप-बिच्छू का जहर कुछ ही मिनटों में दूर होने लगता है। कहने का अर्थ है कि जहरीले कीड़े अगर काट लें तो तुरंत आपको इसका पेस्ट बनाकर और उसी जगह पर लगा दें तो आपको आराम मिल जाएगा। दांतों का दर्द दूर करने के लिए इसके तने की दातून बनाकर नित्य लगभग 15 दिन तक उपयोग करें, आपके दांतों को फ़ायदा मिलेगा। संतान प्राप्ति के लिए इसकी जड़ का प्रयोग किया जाता है। अपामार्ग की जड़ के चूर्ण को एक चम्मच की मात्रा में दूध के साथ मासिक धर्म के पाँच दिन बाद नियमित रूप से 21 दिन, दिन तक अगर महिलाएं सेवन करती हैं तो गर्भधारण में उनको आसानी हो जाती है। सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। दूसरा प्रयोग, इसके पत्तों का रस निकाल लेना है और एक कप गाय का दूध दोनों को मिला करके मासिक धर्म के पाँच दिन बाद नियमित रूप से आपको करना है। ऐसा करने से गर्भधारण की संभावनाएं संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अपामार्ग की जड़ को घिसकर आधा चम्मच बना लें, फिर इसे माथे पर लगाने से आधे सिर का दर्द बंद हो जाता है। गंजापन दूर करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। सरसों के तेल में अपामार्ग के पत्तों को जलाकर मसल लें, मरहम बना लेना है आपको, और फिर जहां पर आपको गंजापन महसूस होता है वहां पर इसका मरहम लगाना है। अगर नियमित रूप से एक से डेढ़ महीना करें तो गंजेपन पर फिर से बाल उगने की संभावना बढ़ जाती है, फिर से बाल आ जाते हैं। यह बवासीर बीमारी को भी दूर करने में सक्षम होता है। अपामार्ग के आधा पाव बीजों को पीसकर चूर्ण बना लेना है और तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम चावल के धोवन के साथ, धोवन का मतलब है चावल धोने के बाद जो पानी बचता है, प्रतिदिन सुबह शाम खाली पेट पीना है। सभी प्रकार के बवासीर समाप्त हो जाते हैं।
दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर कोई आपके मन में क्वेश्चन या प्रश्न हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।